अलग अलग जग्या है स्पोर्ट वेल्डिंग बनावे चे आगर जुए तो हवे आगर गेस वेल्डिंग पद देती हो तो गेस वेल्डिंग मां गर्मीनों स्रोत तो गेस नी जियोत होये चे गेस वेल्डिंग मां गेस नी जियोतना उप्योग करी मेटल पीगाड़ी ने अथवा फिलर धातू नो उप्योग करी ने गेस वेल्डिंग करवां मां आवे चे तो गेस वेल्डिंग नी पद्दत जुए तो ओक्सी एसिटिलिंग गेस वेल्डिंग ओक्सी एड्रोजन गेस वेल्डिंग, ओक्सी कॉल वेल्डिंग, ओक्सी एल्पीजी, एल्पीजी लेके लिक्वीफाइड वेट्रोलेम गैस वेल्डिंग, एर एसेटिलीन गैस वेल्डिंग है, आगार जोई है तो, प्रतम, गैस वेल्डिंग ना, गैस वेल्डिंग ना, गैस वेल्डिंग नो, करी एक फ्लेम तयार करवामा आवे छे आ फ्लेम इटले के उस्णता और प्रकास नी उत्पती साथे नो बे अथ्वा वधारे वायू पदार थो वच्चे नी राशाणी क्रियाप नो प्रदेश आर इते जुदा जुदा दहन सिल वायू नो ओक्सीजन साथे उप्योग करी व फ्लेम बेज मेटल तधा फिलर रोड पीकाडी ने वेलड बीड तयार करवामा आवे छे अने जुदा जुदा बागोंने जुडेज वेलडिंग मा जुए तो ओक्सीजन साथे अलगळा गवायू वापरी और फ्लेम उत्पन करवामा आवे छे और बेज मेटल अत्वा तो फिलर रोड अगाणी अने वेल्डिंग क्रिया करवा मां आवे छे सो प्रतम जिये तो ओक्सी एसिटिलिंग वेल्डिंग तो ओक्सी एसिटिलिंग वेल्डिंग ए ओच्छी जाड़ाई नी धात्तुओनू वेल्डिंग ओक्सीजान अने एसिटिलिंग ब्ये वायो ना आक्रुदी मा जूए के मानास एक वर्क पीस पर वेल्डिंग करी रहे चुँए त्याना हार्थ मा जे देखाए छे ए वेल्डिंग टॉर्च छे अने बीजया जमणा आत्मा देखाए छे फिलर रोड छे टॉर्च मादी टॉर्च ना छेड़े फ्लेम उत्पन धाये छे त्य आक्सीजन नो सिलेंडर एक काला रंग नो आई छे अने एकीटिलीन सिलेंडर मरोण रंग नो फॉर्चे एकर जोई हे तो oxy 60 gas साते नो welding तो oxy MARY गास साते gas मां जोई हे तो तेमा oxygen gas साते hydrogen call gas options charge petroleum gas जिवा gas नो उप़्योग करी ने ज्योत मैणावावства आवे छे तेमा ज्योत नी गर्मी थी जोड़वानी धातूने तथा फिलर मेटल ने अगलवामा आवे छे आवधी फ्लेमोनु तापमान अक्सी ऐसिटिलीन फ्लेम करता उच्छू हो वाती एवी दातों नो वेल्डिंग करवा माटे वप्राय छे जया गर्मीनी उच्छी जरूर पड़ती होय एर एसिटिलीन गैस वेल्डिंग ते सोल्डरिंग माटे तता दागीना ने गरम करवा माटे उप्रयों की पड़ती छे वेल्डिंग नी अन्य पड़ती हो के जमा गर्मीनो श्रोत विद्यूत के गैस नी जयोत न थी तेवी वेल्डिंग पड़ती जुए तो थर्मीट वेल्डिंग, फार्ज वेल्डिंग, फ्रिक्सन वेल्डिंग, अल्ट्रासोनिक वेल्डिंग, कोल्ड प्रेसर वेल्डिंग, प्लास्टिक वेल्डिंग आगर जुए तो सो प्रदम जुए फार्ज वेल्डिंग तो फॉर्ज वेल्डिंग है ते धातों ने बट अनि लेफ संदा थी जोड़वा माटे उप्योग मा लेवा दी पद्धती छे ते मेटल प्लेट माधी पाइप बना माटे उप्योगी छे फॉर्ज येटले के टिपो साधी बासा मा करिये तो इंडक्षन वेल्डिंग इंडक्षन तो इलेक्ट्रिक इंडक्षन क्वाईल द्वारा गरम करीने बागोनों वेल्डिंग करवा आप अपद्धती वप्राय छे टूल टिपोनों ब्रेजिंग सिदी रंगोनों जोडान वगेरे आपद्धती थाय छे जोई ये तो टूल टीपोनू ब्रेजिंग इले के टूल होये छे जे माँ बॉडी ए अलग अने टीप एना उपर जोईन करवा माटे इंडक्सन वेल्डिंग जे उप्योगी छे थर्मिट वेल्डिंग ते जाड़ा बारे अनियमीत आकारना सडिया रेलना पाटा जिवागे सेक्सन वगेरेनू राशानिक प्रक्रियाती गर्मी आपिने वेल्डिंग करवा माटे वपराती पद्दती छे आक्रुती माँ जुईये दो जे रेलना पाटा जे त्याने जोईन करवा माटे अपद्दती थर्मिट वेल्डिंग वपराय जे त्यामा राशानिक क्रिया थाई बेर पाटाओने जोड़वा माँ आवे जे गर्शन लेके फ्रिक्षन वेल्डिंग मोट्टा व्यास्वाडी साफ्टोना छेडाओना सांधा वगेरे बनाव माटे गर्शन द्वारा गर्मी उत्पन करीने गरम थायला छेडाओने एक बीजानी नजीक लाववा माँ आवे छे नजीक लाव माटे एक छेडाने बीजा छेडा साथे गोल गोल फेर्वी ने गर्शीने गर्शन मिलाव माँ आवे छे आकर्टी माँ जीए तो बे वर्क पीस छे त्यानी उपर एक रोटेटिंग टूल छे त्याना द्वारा बे धात्तु नी वच्चे गर्शन उत्पन कराव माँ छे गर्शन उत्पन धादा दातु पिगडी अने जोईंट बनाव माँ आवे छे तो मित्रो आपड़े जोयू गवेल्डिंग मां केटली पद्धतियो छे त्याना उप्योग अशुँ छे आ बदी पद्धतियो इसने रुद्ध्योग मां उप्योग करीने मोटा मोटा हुआ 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 है